कोई कहता है शोएब अख्तर बनेगा तो कोई कहता है नहीं, ये तो ब्रेट ली बनेगा। लेकिन कुछ लोग ऐसे भी हैं जो कहते हैं कि इसका हाल भी उमरान मलिक जैसा ही होने वाला है। वेल दोस्तों, हम बात कर रहे हैं 21 वर्षीय Mayank Yadav की, जिसने अपने डेब्यू मैच के अंदर मात्र 15 मिनट के अंदर ही पूरे Cricket जगत को हिलाकर रख दिया, जिसकी बॉलिंग लाइन और बॉलिंग की स्पीड के सर से हर Cricket प्रेमी ने करी और तो और बड़े बड़े क्रिकेटरों ने भी उसकी तारीफ की और उसकी नोंद भी ली। लेकिन आइए कहानी शुरू करते हैं शुरुआत से। तो इस कहानी की शुरुआत होती है दिल्ली से। Mayank Yadav का जन्म दिल्ली में हुआ था। Mayank Yadav की उम्र जब चार वर्ष की थी तब उसके पिता ने उससे एक सवाल किया था कि क्या बेटा तू क्रिकेटर बनेगा? तब Mayank Yadav ने एक बेहतरीन जवाब दिया कि जैसे आपकी मर्जी। बस इसी जवाब ने कि जैसे आपकी मर्जी, इस शब्द ने Mayank Yadav को स्पीडमैन और रफ्तार का राजा बना दिया। अब हर पिता जो अपने सपने पूरे नहीं कर पाता वो सपने अपने पुत्र में या यूं कहे तो बेटे के अंदर देखता है कि मेरा बेटा मेरे सपने ज़रूर पूरे करेगा। तो बस सेम वैसा ही हाल इस कहानी के अंदर था। मयंक के पिता को बचपन से Cricket का शौक था और वो भी Cricket के दीवाने थे, उसको भी एक क्रिकेटर बनना था। लेकिन कहते हैं ना कि घर की जिम्मेदारियों ने उसका Cricket का सपना पूरा खा गई। तो मयंक के पिताजी ने अपना सपना मयंक के अंदर पूरा करने का चयन किया और उसने अपने पुत्र को पूछा कि क्या तू क्रिकेटर बनेगा? और जैसे ही मयंक ने कहा कि जैसी आपकी मर्जी, बस उसी साल मयंक को मात्र चार साल की उम्र में दिल्ली Cricket क्लब के अंदर ज्वाइन करवा दिया। मयंक ने 2022 में दिल्ली की तरफ से खेलते हुए टी ट्वेंटी फॉर्मेट के अंदर डेब्यू किया और वहां पर भी उसका बेस्ट परफॉर्मेंस रहा और इसका ये परफॉर्मेंस एलएसजी वालों की नज़र में आ गया, यानी कि लखनऊ मैनेजमेंट टीम के नज़र में आ गया। और उसने IPL 2023 का ऑक्शन जो कि 2022 के दिसंबर में हुआ था, वहां पर मयंक के बेस्ट प्राइस 20 लाख पर बोली लगाई और उसको अपनी टीम का हिस्सा बना लिया। अब एलएसजी टीम का हिस्सा तो मयंक बन गए थे, लेकिन जनवरी से मार्च तक रणजी ट्रॉफी चल रही थी, उसी दौरान वो इंजर हो गए और उसको IPL 2023 ड्रॉप करना पड़ा। लेकिन इस बंदे ने फिर भी हार नहीं मानी। IPL 2023 पर अपनी इंजरी पर काम किया और IPL 2024 के अंदर बेहतरीन कमबैक करते हुए डेब्यू किया। अब डेब्यू मैच का हाल तो किसी को बताने की जरूरत ही नहीं है। एक वक्त पर लग रहा था कि पंजाब वाले जीत जाएंगे और पंजाब की पार्टनरशिप भी बेहतरीन हो गई थी। मैं ओपनर पार्टनरशिप की बात कर रहा हूँ जो कि जॉनी बेयरस्टो और शिखर धवन के बीच हो गई थी। वहां पर Mayank Yadav ने आकर जॉनी बेयरस्टो की विकेट निकाल ली और पूरी मैच का रुख बदल कर रख दिया और उसी मैच के दौरान उसका बेस्ट परफॉर्मेंस निकल कर आया। और इस बंदे ने IPL के पहले ही मैच के अंदर यानी कि अपनी डेब्यू मैच के अंदर ही मात्र 15 मिनट के अंदर Cricket जगत को हिला कर रख दिया और IPL 2024 की सबसे फास्ट गेंद एक सौ छप्पन की स्पीड से गेंदबाजी डाल दी। लेकिन यहीं से Cricket जगत के अंदर एक बहस शुरू हो गई थी कि यह लड़का भी आगे जाकर उमरान मलिक बनेगा, तो दूसरी तरफ का वर्ग कह रहा था नहीं यह लड़का ब्रेट ली और शोएब अख्तर बनेगा। अब चारों तरफ Mayank Yadav की डिबेट चली रही थी कि फिर उसके आरसीबी के सामने मैच आ गई, यानी कि एलएसजी वर्सेस आरसीबी। वहां पर भी Mayank Yadav का बेस्ट परफॉर्मेंस रहा और उसने जब ऑस्ट्रेलिया के best allrounder player Cameron Green को आउट किया तब उस पर ब्रेट ली का जवाब आया कि लड़का आगे जाकर शोएब अख्तर का भी रिकॉर्ड तोड़ देगा। जब ब्रेट ली का यह बयान आया तब Cricket जगत के अंदर एक और भसड़ मचनी शुरू हो गई।
अगर कोई और बंदा इस बंदे पर कमेंट करता और कहता कि शोएब अख्तर का रिकॉर्ड तोड़ देता तो ज़्यादा कुछ बवाल नहीं मचती, लेकिन ब्रेटली जैसा प्लेयर, एक महान प्लेयर जिसने शोएब अख्तर के इतर इतर बॉलिंग की है और उसकी बॉलिंग लाइन पे 150 के प्लस रही है, और वो बंदा इस बंदे पर कमेंट करता है और एक युवा लड़के पर कमेंट करके कहता है कि लड़का आगे जाकर शोएब अख्तर का रिकॉर्ड तोड़ेगा, तो वाकई में Mayank Yadav के अंदर कोई ऐसी एबिलिटी होगी या ऐसी कोई शक्ति होगी उसकी बॉलिंग के अंदर या ऐसी कोई स्टाइल होगी तो ब्रेटली को भाग गई और ब्रेटली जैसा महान बॉलर इस पर कमेंट करता है। और रही बात उमरान मलिक की, तो उमरान मलिक ने तो अपनी बॉलिंग करने के बाद पब्लिक के अंदर या यूँ कहे तो न्यूज़ वालों के सामने आकर कह दिया था कि मैं आगे जाकर शोएब अख्तर का रिकॉर्ड तोड़ूंगा, तो कहीं ना कहीं से उस वक्त उसका ज़्यादा हो गया था और आज उस बंदे का यानी कि उमरान मलिक का कैरियर पूरी तरीके से डूब गया है। लेकिन हाँ, अभी तो Mayank Yadav के कैरियर की शुरुआत है, अभी तो सिर्फ दो ही मैच हुई है, तो दो मैच से हमें भी उसको ज़्यादा आंकना या कम आंकना कोई अच्छी बात नहीं होगी। तो देखते हैं कि Mayank Yadav बेस्ट परफॉर्मेंस करते हैं या नहीं। अब मैं बात करूँ आखिरी टॉपिक की कि क्या इस साल T20 world cup होने वाला है, उसके अंदर Mayank Yadav का चयन होगा या नहीं। तो सबसे पहले तो Mayank Yadav को बेस्ट परफॉर्मेंस करना होगा और उससे भी ज़्यादा उसको सबसे पहले फिट रहना होगा। हर कोई जानता है कि तेज़ गेंदबाजी करते वक्त गेंदबाज को चोट लगने की ज़्यादा या यूँ कहे तो इंजर होने की संभावना ज़्यादा होती है। तो सबसे पहले तो Mayank Yadav को फिट रहना होगा और उससे भी ज़्यादा कहूँ तो हर मैच के अंदर उसको ऐसा परफॉर्मेंस करना होगा कि चयनकर्ता मजबूर हो जाए उसको पंद्रह प्लेयरों के अंदर चयन करने के लिए। बाकी देखते हैं कि ये लड़का आगे जाकर इंडियन Cricket का फ्यूचर बनता है या नहीं। बाकी आप मुझे कमेंट बॉक्स के अंदर बताइएगा शोएब अख्तर की गेंदबाजी का रिकॉर्ड 161 किलोमीटर प्रति घंटे की गेंदबाजी वाला रिकॉर्ड Mayank Yadav तोड़ पाएगा या नहीं, वो मुझे कमेंट बॉक्स के अंदर बताएगा। मेरे हिसाब से तो ये बंदा आगे जाकर कहीं ना कहीं से तोड़ देगा। लेकिन खैर दोस्तों, बस यही थी कहानी। कहानी अगर आपको पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ ये स्टोरी शेयर कीजिएगा ताकि उसे भी पता चले कि इंडियन Cricket के अंदर एक नया सितारा आ गया है जो पंद्रह साल तक इंडियन Cricket टीम की बॉलिंग लाइन को डोमिनेट करने वाला है। मिलते कल नई वीडियो के अंदर, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।